मैं Islamuddin khan और आप देख रहे हैं prahar times. बदमाशों के बीच में आपने गैंगवार देखी होगी, क्या आपने बंदरों और कुत्तों के बीच में भी गैंगवार देखा है? तो आज देख लीजिए। आपको ये बात सुनकर हंसी जरूर आ रही होगी, मगर महाराष्ट्र के बीड जिले में काफ़ी दिनों से बंदरों और कुत्तों के बीच में गैंगवार शुरू था। बंदरों ने अब तक कुत्तों के छोटे छोटे पिल्लों को, करीब 80 पिल्लों को गैंगवार के दौरान मार डाला। दरअसल बंदर कुत्तों के छोटे छोटे पिल्लों को पेड़ पर लेकर चले जाते थे और हमेशा उसे अपने साथ रखते थे। खाना पीना न मिलने की वजह से कुत्तों के जो छोटे छोटे पिल्ले थे उनकी मौत हो जाती थी। उसी तरह से कुत्ते भी मौका मिलते ही बंदरों पर हमला करने में पीछे नहीं रहते थे। इस गैंगवार की खबर जिसने भी सुना वो चौंक गया। हालांकि ग्रामीणों ने इसकी शिकायत वन विभाग को की और आतंक का पर्याय बने तीनों बंदरों को वन विभाग ने पकड़ लिया।
लवुड़ गाँव यहाँ से हमें लोगों ने संपर्क किया और बताया कि वहाँ पे कुछ बंदर आए हुए हैं और वो लोगों को तकलीफ दे रहे हैं। इसकी सुनिश्चितता और जांच करने के लिए हमारी टीम वहाँ पे पहुँची और हमने वहाँ पे सुनिश्चित किया। तो वहाँ पे हमें ऐसा दिखाई दिया कि वहाँ पे 2-3 बंदर आए हुए थे। उसमें से एक बंदर कुत्ते के बच्चों को उठा के पेड़ पर लेके जा रहा था और अपने साथ लेकर घूम रहा था और वो 2-3 दिन उसको अपने साथ रख रहा था और उसकी वजह से खाना और पानी ना मिलने की वजह से उस कुत्ते के बच्चे की मौत हो रही थी। तो हमने बाद में गांव वाले से चर्चा किया तो उन्होंने ऐसा बोला कि इस वजह से हमारे गांव में के बहुत से लोग भयभीत हुए हैं, आप इन बंदरों को पकड़कर उनके अधिवास में छोड़ दीजिए। इसलिए हमने हमारे विभागीय वन अधिकारी श्री SB कर्ण सर और हमारे वन परिक्षेत्र अधिकारी श्री UH Chikte sir, इनके मार्गदर्शन में हमारे टीम ने उन बंदरों को उस गांव में से पकड़कर उनके नैसर्गिक अधिवास में छोड़ दिया है।